mahabharat के महाकाव्य में करुणामय नायक कर्ण और दिव्य shri krishna की कहानी उनके संघर्षों, चुनावों और और धर्म के मार्ग में गहरे अंतर्दृष्टि प्रदान करती है। ये कहानी कर्ण की है, जिन्हें हमेशा एक महान योद्धा, परोपकारी और अत्यधिक ज्ञानवान व्यक्ति माना गया है और स्वयं भगवान shri krishna की है, जहाँ कर्ण जानना चाहते हैं कि मुझे ऐसा जीवन क्यों मिला। कहानी की शुरुआत होती है जब कर्ण अपने जीवन की अनेक कठिनाइयों के बोझ से दबे हुए krishna के पास जाते हैं, जिनका हृदय प्रश्नों और पीड़ा से भरा हुआ है। मुझे हमेशा इतनी दुर्दशा और दुर्भाग्य क्यों सहना पड़ता है? कर्ण ने अपने जीवन की कहानी के दुख के साथ भारी आवाज में शुरुआत की। मेरा जीवन संघर्षों की एक श्रृंखला रहा है। इसके बावजूद कि मैंने सम्मान और वफादारी के साथ जीने की कोशिश की। मुझे मेरी माँ कुंती द्वारा जन्म के समय छोड़ दिया गया था और अधिरथ और राधा द्वारा पाला गया, जो अपने प्रेम के बावजूद मुझे वह दर्जा नहीं दे सके जिसके मैं योग्य था। मैंने एक योद्धा के रूप में खुद को साबित करने की कोशिश की, लेकिन जब मैं द्रोणाचार्य के पास गया तो उन्होंने मुझे मेरी निम्न जाति के कारण सिखाने से इनकार कर दिया। कर्ण रुके। उनकी आंखों में अतीत के अपमान का दर्द झलक रहा था। जब मुझे परशुराम में एक गुरु मिला तो मुझे अपनी उत्पत्ति के बारे में सच न बताने के कारण श्राप मिला। फिर मैंने गलती से एक ब्राह्मण की गाय मार दी और मुझे फिर से श्राप मिला कि युद्ध में मेरा रथ का पहिया फंस जाएगा। यहाँ तक कि पृथ्वी माता ने मुझे श्राप दिया, क्योंकि मैंने अनजाने में उनका अपमान किया था। जहां भी मैं मुड़ता हूँ, मुझे श्राप और अपमान का सामना करना पड़ता है। मुझे पांडवों और अन्य लोगों द्वारा लगातार उपहास का सामना करना पड़ा है, जो मेरी निम्न जाति के कारण मुझे तुच्छ समझते हैं। दुर्योधन ही एकमात्र था जिसने मुझे स्वीकार किया और मुझे सम्मान और एक राज्य दिया। मेरी वफादारी उसके प्रति अडिग रही है, फिर भी मुझे लगातार मेरे तथाकथित निम्न दर्जे की याद दिलाई जाती है। जब वह अकेला था जिसने मुझे स्वीकार किया तो मेरी वफादारी को दोष क्यों माना जाता है? मैंने क्या गलत किया है जो मुझे यह सब झेलना पड़ा? krishna ने ध्यानपूर्वक कर्ण की शिकायतें सुनी। उनकी अभिव्यक्ति गहरी समझ और सहानुभूति से भरी हुई थी। तुम्हारा जीवन वास्तव में चुनौतियों और कठिनाइयों से भरा हुआ है, जैसे मेरा भी। krishna ने धीरे से शुरुआत की। मुझे भी अनगिनत परीक्षाओं और कष्टों का सामना करना पड़ा है। मेरा जन्म एक जेल में हुआ था और तुरंत मेरे माता पिता से अलग कर दिया गया। मेरा जीवन कंस के कारण लगातार खतरे में था, जिसने मुझे मारने के लिए कई राक्षसों को भेजा। अपने लोगों की रक्षा के लिए मुझे मथुरा छोड़नी पड़ी और द्वारका नामक नए शहर की स्थापना करनी पड़ी, जो कुछ लोगों की नजर में कायरता मानी गई। krishna की आवाज गंभीर हो गई क्योंकि उन्होंने आगे कहा, मुझे कई युद्ध लड़ने पड़े, न केवल हथियारों से बल्कि नैतिक दुविधाओं से भी। मुझे धर्म की रक्षा के लिए अपने ही रिश्तेदारों और यादव सेना के खिलाफ खड़ा होना पड़ा। मैंने कठिन निर्णय लिए जिन्हें अक्सर दूसरों द्वारा गलत समझा और आंका गया। धर्म की रक्षा का मार्ग कठिनाइयों और पीड़ा से भरा हुआ है, लेकिन यही वह मार्ग है जिसे हमें चलना चाहिए। कर्ण हालांकि krishna के शब्दों से प्रभावित थे, फिर भी स्पष्टता चाहते थे। यदि हमारे संघर्ष इतने समान हैं तो बताओ मैंने क्या गलत किया? मेरे कार्य क्यों मुझे इतना दुख देते हैं, जबकि तुम्हें सम्मानित और पूजनीय माना जाता है? krishna की दृष्टि कोमल हो गई जब उन्होंने कर्ण के तीखे प्रश्न का उत्तर दिया। तुम्हारे संघर्ष वास्तव में महान है और तुम्हारी वीरता निर्विवाद है, लेकिन अंतर हमारे द्वारा किए गए चुनावों और, और हमने किसका समर्थन किया में है। तुम्हारी दुर्योधन के प्रति वफादारी जो सराहनीय है ने तुम्हें अधर्म के मार्ग से बांध दिया है। दुर्योधन का उद्देश्य अनुचित है, जो लालच और ईर्ष्या से प्रेरित है। सच्ची वफादारी एक मित्र को धर्म की ओर मार्गदर्शित करती है, न कि उनके गलत कार्यों का समर्थन करती है। krishna के शब्द कर्ण की परेशान आत्मा के लिए एक मरहम जैसे थे, फिर भी उन्होंने एक दर्दनाक सत्य को उजागर किया।
दुर्योधन के साथ खड़े होकर तुम कई अधर्म के कार्यों में शामिल हुए हो। तुमने उस कपटी पासे के खेल में उनका समर्थन किया जिसने द्रौपदी का चीर हरण किया, जो धर्म और सम्मान के सभी सिद्धांतों के खिलाफ था। तुमने अपने ही भाइयों, जो रक्त से तुम्हारे को नुकसान पहुँचाने के कई कपटी योजनाओं में भाग लिया। ये कार्य कर्ण वो स्थान है जहाँ तुम धर्म के मार्ग से भटक गए। कृष्ण रुके, अलाउिंग कर्ण को अपने शब्दों के वज़न को महसूस करने की अनुमति दी। तुम्हारी वफादारी और मान्यता की इच्छा ने तुम्हें ऐसे चुनाव करने के लिए प्रेरित किया जो अधर्म के साथ जुड़े थे। एक अच्छा मित्र कठिन रास्ता दिखाता है, चाहे वह कितना भी कठिन क्यों ना हो। इन कार्यों पर विचार करो और तुम समझ जाओगे कि तुम्हारा जीवन दुखों से भरा क्यों रहा है। जैसे ही कृष्ण के शब्दों का असर हुआ, कर्ण ने अपने अंदर गहरे एहसास का अनुभव किया। उनका जीवन हालाँकि दुर्भाग्य और श्रापों से चिन्हित था, एक श्रृंखला थी जो उन्हें अधर्म के मार्ग पर ले गई थी। जिस वफादारी पर उन्हें गर्व था, वह वास्तव में गलत दिशा में थी। दुर्योधन अपनी कृपा के बावजूद उन्हें धर्म के मार्ग से दूर ले गए थे। कर्ण का मन उनके पिछले कार्यों से दौड़ने लगा, उन क्षणों से जब वे अलग चुनाव कर सकते थे। कपटी पासे का खेल, द्रौपदी का अपमान, अपने ही भाइयों के खिलाफ लड़ी गई कई लड़ाइयाँ, हर घटना अब धर्म से विचलन के रूप में स्पष्ट रूप से सामने खड़ी थी। उनके एहसासों का भार भारी था, फिर भी इसने एक अजीब स्पष्टता और शांति लाई। ये कहानी हमें सिखाती है कि जीवन हमेशा सभी के लिए अनुचित होता है। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, शेयर और अपनी राय कमेंट में जरूर दें। अंत में सदस्यता लेना ना भूलें और अगर आप और जानना चाहते हैं तो बाईं ओर के वीडियो को देखें।